बॉर्णी और विल्कम बाक तो इस चैनल तो अन्यू व्लोग। टाइम स्पेन करने के लिए मैं ट्रेस पे आ गई हूँ अपनी मॉर्निंग टी लेके और अभी जो मैं कर रही हूँ वो है इनसाइड आउट की जो ब्लॉग है वो देख रही हूँ उनकी करेंट ब्लॉग मैं हर रोज उनकी ब्लॉग देखती हूँ या फिर रात को सोने के पह ब्लॉग देखती हूँ मेरा दिन बहुत अच्छा जाता है और मैं इनकी तरह बनना चाहती हूँ बख ब्लॉग देख लेता है और मैं बहुत अच्छा फेल करती हूँ आप लोग भी जोखी नए यूट्यवर हो प्लीज इनका ब्लॉग देखिए क्योंकि आपको भी समझ म आएगा किस तरीके से वीडियो बनाते हैं किस तरीके से एडिटिंग करते हैं और एक अच्छा बुस्ट अप मिलेगा आपका लाइफ में और जो कि यूटीवर नहीं हो नॉर्मल फॉलो करते हो यूटीव को यूटीव चैनल को उनको भी मेरा रेकमेंडेशन है कि इनका ब्ल आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेर करूंगी मेरी मौनिंग तुनायथ रूटीञ चोटी चोटीक्लीप के दौरान मैं क्या करती हूँ सारा दीन अक्यली करना हो गया है अब ही मैं नीचे जाऊंगी और breakfast बनाऊंगी और उसके बाद बाद जैसा दीन चलता है आप लोगों के साथ शेयर करती हुई जाऊंगी बहुत interesting होने वाला है मेरे life के बारे में आप लोगों के साथ शेयर करूँ गी please बीना skip किए वीडियो एंट तक एंजॉय कीजिएगा और कॉमेंट बॉक्स में अपना वैलेविल फीडबेक जरूर दीजिएगा अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरी चैनल को तो चलिए स्टाट करें तेरे से नीचे आने के बाद मैं मैं भी ब्रेकफस्ट की तयारी कर रही हूँ ब्रेकफस्ट के लिए मैं बना रही हूँ टी, रोटी और सबची तो चलिए बना लेते हैं ला-ltर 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 All the years and far from my, she's waiting for love to be realized ब्रेक्फस्ट के बाद कीचिन का कुछ सामान लेने के लिए मुझे थोड़ी टाइम के लिए बाहर जाना पड़ रहा है आने के बाद वीडियो आगे कंटिन्यू करूँगी अब इमें कीचिन में आगे हूँ आज की लांच बना लेती हूँ पहले मैं बना लेती हूँ फिर आप लोगों के साथ मेनू शियर करें यहां पर मैं बना रही हूँ बातुआ साग हमारे घर में बहुत ज़्यादा वेजीटेबिल्स खाया जाता है एककोर्डिंग तू फिश और मीट हम बहुत ज़्यादा वेजीटेबिल्स खाते हैं तो यहां पर मैंने बस ओइल दे रही हूँ और सुखा मिर्ची और पाच पोरुल उसके साथ सग अच्छी तरीके से चौप्ट करके और आलू चौप्ट करके मैं फ्राई कर रही हूँ ढखके अच्छी तरग्ये से कुप्ठ होने के लिए छोड देंगे डाल बना रही हूँ, सिंपल मुसूर का डाल यहाँ पर बन रहा है चिकेन कड़ी रेसिपी डिटिल्स में मैं शेयर नहीं कर रही हूँ इससे पहले बहुत बाद शेयर कर चुकी हूँ रेस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी आप लोग उस वीडियो को भी जाके देख लीजिएगा आज का मेरा लांच मेन्यू में है रोटी, राइस, एक मिक्स्ट सबजी, चिकन, डाल और बातुआ शाक चलिए लांच कर लेते हैं उसके बाद आप लोगों से में इधर मैं आ गई हूँ डिनर बनाने के लिए डिनर में आज मैं बना रही हूँ गोबी की पराठा जिसके लिए मैंने फुल गोबी को ले लिया है और बहुत फाइनली चॉप करके ले रही हूँ बस गोबी का जो फुल पोशन है वही हमें लेना है और बागी का पोशन इस रेसिपी में जरूरत नहीं पड़ेगी अभी हम गैस ओन करके चरा देंगे एक पैन जिसमें हम दे देंगे थोरा सा वाइट आइल बहुत ज़ाधा आइल की जरूरत नहीं पड़ेगी बस एक छोटी चमच के करीब हम दे देंगे और एड़ करेंगे जीरा गोटा जीरा एक छोटी चमच के करीब और उसमें हम गोबी को एड़ कर देंगे 30 से 40 सेगेंड फ्राइ कर लेने के बाद हम एक एक करके मसाले आड़ करेंगे मसाले में मैंने ले लिया है नमक, मिर्ची पाउडर, एक पिंच, हल्दी पाउडर और चाट मसाला चाट मसाला देने से पराठा, बहुत चटपटा और स्वादिस्ट बनता है मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार दे दीजिएगा, जितना स्पाइसी आपको खाना है अभी हमें बहुत जादा फ्राइ नहीं करना है, एक दो मिनिट के लिए हम फ्राइ कर लेंगे इधर एक बोल पे मैं ले रही हूँ मैदा, आप इस जगा पे आटा का भी इस्तिमाल कर सकते हो अगर आप आटा की पराठा पनाना चाहते हो तो मैंने ले लिया है मैदा, इसमें मैं एड करूँगी एक चुटकी आजवाइन, नमक और एक छोटी चमच वाइट ऑईल अब पानी के मदद से हम गूंद के एक सॉफ्ट डो बना लेंगे अब डो को हम अलग पोजिशन में डिवाइड कर लेंगे और इसके अंदर जो हम गोबी का स्टाफिंग बना के रखे हैं, वो अच्छी तरह से फिल कर देंगे और रोल करते हुए एक पराठा की शेप दे देंगे आज की मेरी जिनर मेनिवे हैं, गोबी का पराठा जो कि मैं खाने वाली हूँ दही के साथ अभी जो गोबी हम बना के रखे थे, स्टाफिंग उसमें हम बहुत सारा चौप्ट धनिया पत्ता एड़ कर रहे हैं यह धनिया पत्ता हम कुकिंग के टाइम भी आड़ कर सकते थे लेकिन धनिया पत्ता का जो एक रॉव फ्लेबर है वह बहुत साथा पसंद है इसलिए मैं एकदम एंड में आड़ कर रही हूँ अच्छी तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि स्टफिंग पराठा के अंदर अच्छे से सारी जगा स्प्रेड हो जाए अभी फिर से गैस आन करके मैंने चला दिया है पैन पराठा को हम फ्राइप कर लेंगे मैं इदर घी में फ्राइ कर रही हूँ आप लोग वाइट ओयल में भी फ्राइ कर सकते हो अब एक एक करके मैं सारी पराथा बना लूँगी अब 11 बच्चु का है वेट सो गया है मैं थोड़ा सा स्कीन केर कर रही हूँ और कल सुबह का जो ब्लॉग है जो सुबह अपलोड करूंगी वो एडिट कर रही हूँ करने के बाद मैं सो जाओंगी तो आज की मेरी ब्लॉग की ही तक ता आशा करती हो आप लोग को पसंद आईए पसंद आईए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरी चैनल को आज चलती हूँ बाइ बाइ गुट नाइट एवरिवान